देखिए दोस्तों, हमने जो RPSC 1st grade के टेस्ट पेपर की सीरीज शुरू कर रखी है उसको कंटिन्यू करते हैं और कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर के बारे में बात करते हैं। सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ही तैयार किए गए हैं, इसलिए वीडियो के लास्ट तक इस टेस्ट पेपर को जरूर लगाना। देखिए पहला क्वेश्चन है आज का, निम्नलिखित कथनों में से असत्य कथन है वो कौन सा है। चार आपको कथन दे रखे हैं, इनमें से असत्य कथन कौन सा है वो आपको बताना है। तो देखिए 15वीं विधानसभा में महिला मतदान है वो 74.66% और पुरुष मतदान है वो 73.80% रहा है। तो ये कथन आपको इसके अंतर्गत सही दे रखा है, ये आपको असत्य कथन इसके अंतर्गत बताना है। उसके बाद में देखिए नेक्स्ट आपको दे रखा है 15वीं विधानसभा में 23 महिलाएं जीती जो कि 14वीं विधानसभा से कम है। तो ये भी आपको इसके अंतर्गत कथन है वो सही दे रखा है। नेक्स्ट कथन है सबसे युवा उम्मीदवार राजकुमार राव 28 चौरासी बीटीपी से हैं। तो ये कथन आपको इसमें गलत दे रखा है, ये इसमें गलत दे रखा है। और नेक्स्ट दे रखा है 15वीं विधानसभा में 199 सीटों में से 5 महिला अनुसूचित जाति की तथा 3 महिला अनुसूचित जनजाति की, ये कथन भी आपको इसमें सही दे रखा है। तो ऑप्शन थर्ड क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपको दे रखा है वर्ष 2018 का राजस्थानी युवा पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है। तो ये दुष्यंत जोशी को प्रदान किया गया है 2018 का राजस्थानी युवा पुरस्कार। ऑप्शन जो थर्ड है वो इसका राइट आंसर होगा। इसके बाद में नेक्स्ट आपको दिवस दे रखे हैं और इस दिवस की इस वर्ष क्या थीम रही है ये आपको बताना है। तो ये जो थीम वाला क्वेश्चन होता है, कौन से दिवस का कौन सा विषय है, इससे रिलेटेड आपके एग्जाम में एक ना एक क्वेश्चन आपको जरूर पूछा जाएगा। तो देखिए इसका राइट आंसर मैं आपको बता देता हूँ, कौन सा आपको इसमें सुमेलित नहीं है वो आपको बताना है। तो विश्व पर्यावरण दिवस 2018 की जो थीम थी वो बीट प्लास्टिक पॉल्यूशन, ये इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट दे रखा है विश्व जल दिवस 2018 की नेचर फ्रॉम वाटर, विश्व पृथ्वी दिवस 2018 की एंड प्लास्टिक पॉल्यूशन और विश्व मौसम विज्ञान दिवस 2018 की अंडरस्टैंडिंग क्लाउड। ये आपको इसमें सुमेलित करने वाला उसमें क्वेश्चन दे रखा है, ये इसमें सुमेल नहीं करता है, इसलिए ये क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये जो आपको तीन थीम दे रखी है वो बिल्कुल इसी तरीके से रही थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है इसरो के नए चेयरमैन निम्नलिखित में से कौन नियुक्त किए गए हैं। तो इसरो के जो नए चेयरमैन है वो के सिवन को नियुक्त किया गया है। ऑप्शन जो आपको थर्ड दे रखा है वो राइट आंसर होगा। देखिए दोस्तों, हम जो डेली करंट अफेयर्स की सीरीज लगाते हैं, अगर आप वो डेली करंट अफेयर्स वाला वीडियो रोजाना देख लेते हो तो आपको करंट अफेयर्स है वो और कहीं से पढ़ने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। इस बात की मैं आपको गारंटी देता हूँ, क्योंकि हर एक दिन का मैं आपको लगभग 14 से 15 क्वेश्चन आपको इस वीडियो में कवर करवाता हूँ पर डे। तो आपको सुबह ही वो वीडियो प्रोवाइड है वो करवा दिया जाता है, तो एक बार आप उस वीडियो को ज़रूर देख लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है वर्ष 2018 का द मान बुकर इंटरनेशनल प्राइज है वो किसे प्रदान करने की घोषणा की गई है? तो देखिए ये ओल्गा तोकारजुक को प्रदान करने की घोषणा की गई है। ऑप्शन जो फर्स्ट है वो ही इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट आपको दे रखा है इंडोनेशिया में आयोजित अठारहवें एशियाई खेल 2018 है उसकी अवधि कितनी थी? तो देखिए 2 अगस्त से लेकर ये 17 अगस्त 2018 के मध्य इंडोनेशिया में अठारहवें एशियन गेम्स का आयोजन करवाया गया था, इसलिए ऑप्शन जो फर्स्ट होगा वही इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट दे रखा है इसरो ने यानी भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी जो इसरो है उन्होंने वर्ष 2020 में सूर्य के अध्ययन के लिए किस भारतीय मिशन के लॉन्च किए जाने की योजना है वो बनाई है? तो आदित्य एल फर्स्ट के लॉन्च किए जाने की योजना बनाई है। ऑप्शन जो आपको फर्स्ट दे रखा है वही इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट दे रखा है चीन व भारत की सेनाओं का संयुक्त युद्धाभ्यास हैंड इन हैंड 2018 कहाँ पर शुरू हुआ है? तो ये तेंगदू के अंतर्गत संपन्न हुआ है। तेंगदू क्या होगा इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट दे रखा है द फायर वंस ब्लू एक history of women cricket in India, ये जो पुस्तक है इसके लेखक कौन है, यानी ये पुस्तक है वो किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये करुण्य कश्यप और सिद्धांत पाठक के द्वारा ये पुस्तक है उसकी रचना की गई है। ऑप्शन जो आपको सेकंड दे रखा है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान के निम्नलिखित में से साक्षरता दर है वो सर्वाधिक पाई गई है। जिलों को ज़्यादा से कम के साक्षरता क्रम में आपको चिन्हित करना है, यानी सबसे ज़्यादा तो इसमें कोटा जिले की थी, उसके बाद में जयपुर की थी, फिर झुंझुनू की, फिर सीकर की और फिर अलवर की। इस तरीके से 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान में साक्षरता दर है वो रही थी। तो ऑप्शन जो सेकंड होगा वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है निम्नलिखित में से कौन सा युग्म है वो सुमेलित नहीं है? तो देखिए अर्जुन लाल सेठी का बेलूर जेल, केसरी सिंह बारहठ का हजारी जेल, विजय सिंह पथिक का टोडगढ़ जेल और जोरावर सिंह का बरेली जेल, ये आपको इसमें अंदर सुमेलित करने वालों में से नहीं दे रखा है। ये क्या होगा इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट आपको दे रखा है शिवाजी के अष्ट प्रधान में निम्नलिखित अधिकारी थे। तो शिवाजी के अष्ट प्रधान के अंतर्गत कौन कौन से अधिकारी शामिल थे वो आपको बताना है। तो देखिए इसमें मजूमदार भी थे, दबीर भी थे, वाकनिस और सुन्निस, यह चारों ही शिवाजी के अष्ट प्रधान के अंतर्गत सम्मिलित थे, इसलिए 1 2 3 4 ये ऑप्शन जो आपको फोर्थ दे रखा है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट दे रखा है त्रिपक्षीय संघर्ष जो कि लगभग 100 वर्षों तक चला, उसमें अंततोगत्वा किसे सफलता मिली? तो देखिए इसको सफलता मिली थी प्रतिहारों को। जो त्रिपक्षीय संघर्ष चला था 100 वर्षों तक, उसमें लास्ट में सफलता किसको मिली थी? प्रतिहारों को सफलता मिली थी। ऑप्शन जो थर्ड है वो इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट निम्नलिखित में से कौन सी मीराबाई की रचना है? तो मीराबाई की रचना देखिए पदावली है वो मीराबाई की रचना है। सत्य भामाजी, नूरुसण और नरसिंह मेहतारी हुंडी और रुक्मणी मंगल, चारों रचना ही आपको मीराबाई की रचना है वो दे रखी है, इसलिए ऑप्शन जो आपको फोर्थ दे रखा है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट सूची फर्स्ट और सूची सेकंड आपको दे रखी है।
और बाद में नीचे दिए गए कूट के आधार पर आपको चयन करके बताना है। तो देखिए भीमसेन कायस्थ, भीमसेन कायस्थ का जो संबंध है वो आपका है तारीख दिलखुशा से, यानी फर्स्ट का ये फोर्थ दे रखा है। उसके बाद में नेक्स्ट आएगा चंद्रभान ये बाह्यम, तो चंद्रभान बाह्यम का संबंध है चार चमन से। ईश्वरदास नगर का जो संबंध है वह है फतूहत ए आलमगीरी से। और बाद में सुजान राय भंडारी का संबंध है खुलासत उत तवारिख से, यानी कि चार एक दो तीन ये ऑप्शन आपको इसमें सही आएगा। चार एक दो तीन आपको ये फोर्थ ऑप्शन में दे रखा है। नेक्स्ट दे रखा है अक्टूबर पंद्रह सौ सड़सठ में अकबर के द्वारा चित्तौड़ दुर्ग का जो घेराव किया गया था उस समय मेवाड़ का महाराणा कौन था? तो उदय सिंह कौन थे उस समय मेवाड़ के महाराणा थे। उदय सिंह क्या होगा इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट आपको दे रखा है दक्षिणी राजपूताना के छोटे राज्यों को एकीकृत करने के लिए किसने हाड़ौती संघ बनाने का प्रस्ताव दिया था? तो ये महाराव जो भीम सिंह है कोटा से, उन्होंने हाड़ौती संघ बनाने का प्रस्ताव दिया था। ऑप्शन जो सेकंड है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट दे रखा है इलाहाबाद जो अशोक स्तंभ स्थित है इलाहाबाद में साम्राज्य के संबंध में सूचना देता है। तो देखिए कौन से साम्राज्य के संबंध में ये सूचना देता है? समुद्रगुप्त के संबंध में ये सूचना देता है। समुद्रगुप्त क्या होगा इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट दे रखा है निम्नलिखित में से किस एक राजवंश के काल से संबंधित अभिलेख में सर्वप्रथम एक लाख श्लोकों वाली संपूर्ण भारत का उल्लेख मिलता है? तो ये गुप्त के अंतर्गत मिलता है। गुप्त काल किससे संबंधित है? गुप्त काल क्या होगा इसका राइट आंसर होगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है रिफॉर्म इंक्वायरी कमेटी को किस वर्ष में नियुक्त किया गया था? तो देखिए इस कमेटी को उन्नीस सौ चौबीस में नियुक्त किया गया था। उन्नीस सौ चौबीस इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट दे रखा अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में अंग्रेज व जोधपुर राज्य की संयुक्त सेना को किसने पराजित किया था? तो ठाकुर खुशाल सिंह ने पराजित किया था। जो मैंने आपको अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से रिलेटेड जो वीडियो प्रोवाइड करवाया है उसमें से ही ये सारे क्वेश्चन है वो उठाता हूँ। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, तो वो वीडियो आप जरूर देख लेना, उसकी लिंक मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। ठाकुर खुशाल सिंह ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में अंग्रेज और जोधपुर राज्य की संयुक्त सेना को पराजित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अध्यक्ष कौन था? तो देखिए व्योमेश चंद्र बनर्जी, जिसको डब्ल्यू सी बनर्जी के नाम से भी जानते हैं, वही भारतीय राष्ट्रीय जो कांग्रेस है उसके प्रथम अध्यक्ष थे। ऑप्शन जो सेकंड है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। स्वराज्य मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, बाल गंगाधर तिलक ने कौन से कांग्रेस अधिवेशन के अंतर्गत ये बात कही थी? तो देखिए लखनऊ अधिवेशन हुआ था उन्नीस सौ सोलह के अंतर्गत, उसके में बाल गंगाधर तिलक ने ये कहा था कि स्वराज्य मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा। तो लखनऊ अधिवेशन उन्नीस सौ सोलह क्या होगा इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट दे रखा है निम्नलिखित में से कौन सा एक राजा राम मोहन राय के द्वारा स्थापित और संपादित समाचार पत्र था? तो मीरात उल अखबार क्या था? राजा राम मोहन राय के द्वारा संपादित और उन्हीं के द्वारा स्थापित किया गया था ये समाचार पत्र। तो मीरात उल अखबार इसका राइट आंसर होगा।
नेक्स्ट दे रखा है दो या दो से अधिक समान परमाणु जुड़कर बनाते हैं। तो दो या दो से अधिक समान परमाणु जुड़कर अणु का निर्माण करते हैं। अणु क्या होगा इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट दे रखा है निम्नलिखित किस प्रक्रिया के दौरान हेबर प्रक्रिया में अमोनिया और आयरन की सतह के बीच के बंध है वो कमजोर पड़ता है और टूटता है। तो देखिए प्रक्रिया होती है विशोषण की, विशोषण की प्रक्रिया के दौरान ऐसा होता है। ऑप्शन आपको जो फोर्थ दे रखा है वो राइट आंसर होगा। नेक्स्ट दे रखा है ग्रेफीन होता है। तो देखिए ग्रेफीन कार्बन का जो नैनो प्रतिरूप होता है उसी को ग्रेफीन के नाम से जानते हैं। ऑप्शन सेकंड इसका करेक्ट आंसर होगा। फिर देखिए गुरुत्वाकर्षण बल जिससे सूर्य पृथ्वी को आकर्षित करता है उसके संबंध में आपको चार कथन दे रखे हैं, कौन सा कथन सही है ये आपको बताना है। तो देखिए वह उस बल से अधिक होता है जिसके द्वारा पृथ्वी सूर्य को आकर्षित करती है, नहीं सूर्य को आकर्षित करती है उस बल से अधिक नहीं होता है। नेक्स्ट आपको दे रखा है वह उस बल से कम होता है जिसके द्वारा पृथ्वी सूर्य को आकर्षित करती है, ये भी इसमें गलत दे रखा है। वह उस बल के समान होता है जिसके द्वारा पृथ्वी सूर्य को आकर्षित करती है, ये कथन आपको इसमें सही दे रखा है। नेक्स्ट है वह बल दोनों के बीच की दूरी के अनुसार बदलता रहता है, बिल्कुल सही बात है। ऑप्शन जो आपको इसमें थर्ड और फोर्थ दे रखे हैं वो क्या होगा, गुरुत्वाकर्षण बल जिससे सूर्य पृथ्वी को आकर्षित करता है, इस कथन के संबंध में ऑप्शन जो आपको फोर्थ दे रखा है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है निम्न में से किस युक्ति में विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदला जाता है। तो देखिए कौन सी युक्ति में बदला जाता है, विद्युत मोटर के अंतर्गत बदला जाता है। ऑप्शन जो आपको थर्ड दे रखा है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट निम्नलिखित में से कौन सा एक संविधानेतर संस्था है। तो देखिए इसमें जो नीति आयोग है वो एक संविधानेतर संस्था है। नेक्स्ट दे रखा है संविधान सभा के द्वारा भारतीय संविधान को अंगीकृत और अधिनियमित किया गया था। तो देखिए ये 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान है उसको अंगीकृत किया गया था, यानी स्वीकार कर लिया गया था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। नेक्स्ट देखा है निम्नांकित में से किस विधायिका की अध्यक्षता उस निकाय का एक गैर सदस्यता द्वारा की जाती है। तो देखिए राज्यसभा के द्वारा की जाती है, राज्यसभा क्या होगा इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट दे रखा है केंद्रीय सरकार के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों के ऊपर विचार करना है और आपको बताना है कि कौन सा कथन आपको इसमें सही दे रखा है केंद्र सरकार के संदर्भ में। तो देखिए भारत के संविधान के उपबंध है जो कि समस्त कैबिनेट मंत्री अनिवार्य रूप से केवल केवल लोकसभा के ही आसीन होते हैं, गलत कथन दे रखा है। केंद्रीय कैबिनेट सचिवालय संसदीय कार्यालय मंत्रालय के निदेशाधीन कार्य करता है, ये भी आपको इसमें गलत दे रखा है। दोनों कथन आपको इसमें गलत दे रखे हैं, कोर्ट को ये दे रखा है ऐसा, न तो कथन फर्स्ट और न सेकंड, ये ऑप्शन जो आपको फोर्थ दे रखा है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको प्रधानमंत्री के संबंध में कुछ बातें दे रखी हैं, तो देखिए प्रधानमंत्री क्या होता है, लोकसभा के द्वारा चुना जाता है। उसके बाद में नेक्स्ट आपको दे रखा है संसद के दोनों सदनों की संयुक्त मीटिंग में उसका चुनाव होता है, राष्ट्रपति के द्वारा चुना जाता है, बिल्कुल सही बात है। जो प्रधानमंत्री है वो क्या है, राष्ट्रपति के द्वारा चुना जाता है। ऑप्शन जो आपको इसमें थर्ड दे रखा है वो इसका राइट आंसर होगा। देखिए इसमें आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताना, और ये सीरीज आगे इसी तरीके से जारी रहेगी। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक करने के साथ साथ में अपने दोस्तों के साथ में शेयर कर देना, ताकि सभी को अपने स्टडी में बेनिफिट मिल सके, अपनी तैयारी का सभी एनालिसिस कर सकें। मिलते हैं अपन नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching and keep learning.